बिस्मिल्लाहर्मान रहीम, असलाम अलेकूम, कैसे हैं आप सबी लोग, तो चलिए आज की रेस्पी शुरू करते हैं चिकन शुआर में, और यह कैसे बनाए जाते हैं, चलिए आपको बताते हैं, चिकन को बॉइल करना है, फिर इसके रेशे कर लेने हैं, यह प्याज है, एक मेडियम साइज प्याज लिया, मैंने उसे बॉइल करके, उसका पेस्ट बना लिया है, और थ्री टेबल स्टोन घी में हमसे, हलका सा गोल्डन करेंगी, चाड़ मसाला बॉड़िए, और आप लस्टोन अदरख लटन कोड़र एड़ करेंगी, और रन तीस्पून गरम मसाला पॉड़क्ट, ब्लैक नक्सपून लाल मिर्ज पॉड़क्ट, ग्वाटर टीस्पून नमक क्यूंके नमक डाल कर हमने चिकन को बॉइल की गा था, वन तेस्टोन हलोदी, साफ तेस्टोन चाड मसाला, श्रैड किया हुआ चिकन, हलकरास आग को तेज करेंगे और इसे इच्छी तरह से मिक्स करेंगे, अब ये पांच मिनट हो चुके हैं और मैं करने लगी हूँ आग बन, वन पिंच औरी गन्नो इसमें डाल देंगे, और ठंडा होने देंगे, श्रैमे में जो वाइट सॉस लगाया जाता है, वो अबनाने लगी हूँ, ये मयोनी इसलिए है मैंने एक पाव, ये बहुत थीक होता है, तो इसे थोड़ा सा पतला करेंगे, ये मैंने मसाला रडी किया हुआ है, वन टीस्पून औरी गैन्नो, वन टीस्पू इसमें है, कुटी मिर्च, तो टीस्पून मसाला है टोटल, वाटर टीस्पून नमक जाएगा इसमें, क्योंके मियोनीज में खुद भी नमक होता है, सोया सॉस, 1.5 तेबल स्पून, अब इसमें पानी एड करेंगे, हाफ का इसमें पानी एड करेंगे, और इसे मिक्स एक मेवनिज में सवा कप हमने पानी ढ़ला है फिर हो गया है जैसा शोर में के लिए हमें चाहिए उतना पतला क्योंकि ना बहुत ज्यादा थीक हो ना बहुत ज्यादा पतला हो अब यह भी रेड़ी हो चुका है अब हम बनाते हैं शोर में और उनकी पैकिंग भी बताएंगे कैसे करनी है लेकिन उससे पहले बना लेते हैं हम ग्रीन चटनी व्यासे तो रेड होती है लिए हमने ग्रीन बनाई है इसके जो बेस में लगाते हैं हरा प्याज है थोड़ा सा लसन लिगा है चार-पांच दाने हरी मेर्श के और थोड़ा स पहरा दुनिया इसे ग्राहिल कर लेंगे वन फीस्पून नमक एड़ करेंगे वन टेबल स्पून स्कुटी मेर्श जो भाई का पानी आड़ करेंगे और सिर का थोड़ा सा ढालेंगे चली साओ श्वार्मा सेखेंगे और इसे ब्लेंड कर लेंगे चट्नी हमारी त्यार हो चुकी है श्वार्मा सेखेंगे और इस पर लगाएंगे सबसे पहले चट्नी जो हमने भी रेडी की है उसके बाद इस पर लगाएंगे चिकन जितना भी आप लगाना चाहें हलका सा फ्राई किया हुगा प्यास ताकि इसका पानी ड्राइ हो जाए स्वास एड़ करेंगे बंद को भी बरी कटी हुई वो डालेंगे इसके उपर सिरके में डूबा हुआ यह खीरा था यह लगाएंगे और अब इसे बंद करेंगे बाकी के जो श्वार में है वो भी सारे यह से ही त्यार कर लेंगे जी व्यूबर्द हमारे श्वार में रेड़ी हो चुके हैं और इसका सॉस भी बहुत यमी बना है बहुत ही मज़ेदार किसम के बनी है घर पे जरूर ट्राइ की जिएगा अपना रखेगा बहुत सा ख्यार मुझे दी जिएगा इजाज़त अल्ला हाफिज ये झाल आए झाल झाल